आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडों खीचो एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें अधिक सील है क्या है क्यों यह सबहुत है तो देखो हम लोग के व्यूत्पन क्या होता है ये होता है अब देखो यहां से अगर OH को हटा कर L लगा दें यानि कोई एक ग्रुप लगा दें तो वे हमारा अम लिपक इसपन हो जाएगा तब देखो इसमें क्या होता है इसकी अगर हम सनरचने कुछ ऐसे बनाए इधर R इधर L वही सनरचना है ताते की है तो देखो इसमें क्या होता है कि यह C और O के बीच में इलेक्टरान ऐसे ट्रांसफर होता है तो यहां पर प्लस चार जाता है और यहां होता है माइनेस ठीक है इसके पास क्या होता है इसके पास होता है एक आची यूदि यह क्या करता है? अपने इलेक्ट्रानों को इधर देता है और यह अपने इलेक्ट्रानों को इधर देता है तो देखो, यहां से तो कुछ ऐसा बन जाएगा ठिक तब देखो यह कौन अधिक clear seal होगा तो इसमें देखो अगर हम बात करें तो clear seal तक प्रम वही होता है और जितना यहाँ पर plus charge बढ़ेगा ठिक है यहाँ पर जो plus है यह जितना ज्यादा बढ़ेगा उतना ही ज्यादा तो देखो यहाँ प्रग्रम बात करें NS2, CS3 यानि सम्में CS3, CU सभी में कामन है यहाँ देखो हमें दिक रहा है अब बचा क्या यहाँ पर NS2 बचा यहाँ पर OCS3 बचा यहाँ पर CL बचा यहाँ पर OC2H5 बचा तो देखो NS2, OCS3 और CL और OCS2H5 में जो यह L है यह L इतना ज्यादा लीव करेगा मतलब इनकी Living Group Ability यानि लीव करने की छम्ता जिसकी ज्यादा होगी वस्तर्त ज्यादा क्या स्लिव होगा ठीक तो देखो LGP मतलब Living Group ठीक है जो हमारा बाहर निकल रहा है यह L बाहर निकल जाता है ठीक है तो इसकी ज्यादा होती है अगर हम इसकी बास करें तो इसमें देखो CL की सस्त ज्यादा होती है ठीक है सस्त ज्यादा होती CL की फिर इसके बाद यहाँ पर अगर हम देखें कि यहा तो देखो इसमें देखो यहां से अंसाफ साफ देख सकते हैं कि CLC सब्स ज्यादा LGT समता होती है ठीक है क्योंकि यह इलेक्टान खींचता है ठीक है इस कारें ठीक तो इसलिए यह सब्स ज्यादा CIC लोगा तो अगर हम बात करें यहां पर तीसरा आफ्टान जो हमारे पर यहां पर दिया हुआ है यह हमारा चाहिए होगा Thank you